नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका काम की बात में आज हम आपको बताएंगे एडल्ट इंडस्ट्री की मशूर कलाकार मिया खलीफा के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं मिया खलीफा का जनम 10 फरवरी 1993 में लेबनान के बेरुट शहर में हुआ था जब मिया सिरफ 7 साल की थी तो वो अपने माता पिता के साथ 2001 में अमेरिका आ गई थी मिया का असली नाम मिया कालस्टा है लेकिन पौन इंडस्ट्री में कदम रखने के बाद उन्होंने अपना नाम मिया खलीफा रख लिया था उन्होंने El Paso से Texas University से History में Bachelor of Arts की डिग्री पास की है अपनी डिग्री पूरी करने के बाद Mia अपना career choose नहीं कर पा रही थी इसलिए उन्होंने Florida के Miami शहर में एक fast food रेस्ट्रो वर्ट बर्गर शॉप में काम करना शुरू किया एक दिन जब खलीफा रेस्ट्रो में काम कर रही थी तो एक Adult Entertainment Industry के एजेंट ने उन्हें Porn Industry में आने के लिए कहा Mia को लगा कि उनके लिए एक बड़ा अफसर है और उन्होंने Porn Industry जोईन कर ली Porn Industry को जोईन करने का कैसला Mia के माबाप को बिलकुल पसंद नहीं आया और उन्होंने Mia से बात करना छोड़ दिया इसके बाद Mia ने इसाई धर्म को अपना लिया जिससे उनके माबाप और उनके देश का गुस्ता और भी बढ़ गया Mia के देश के लोगों का माना है कि वो इसलाम के नाम पर एक कलंक है 2015 में Mia का एक वीडियो इंटरनेट पे बहुत वाइरल हुआ था जिसमें वो हिजाब पहन कर अपनी कला का परदशन कर रही थी आप समझ गए होंगे हम कौन सी कला की बात कर रही है इसी वीडियो के वाइरल होने की वज़र से Mia Khalifa Pornham.com की सबसे जादत सर्च की जाने वाले पौन स्टार बन गई थी उन्हें लेबनान और कई मुस्लिम देशों से मौत की धंक्या भी मिली थी चूंकि मुस्लिमों के धरम के अनुसार हिजाब पहन कर सेक्स करना गुणा माना गया है Mia ने महज 18 साल की उम्र में 2011 में एक अमेरिकी आदमी से शादी कर ली थी वर्तमान में Mia और उनके पती फ्लोरिडा के मियामी में अपने दो कुस्तों के साथ कहते है मिया खलीफा बैटमेन की बहुत बड़ी फैन है उनका इंस्ट्राग्राम प्रोफाइल बैटमेन की पोस्त पे भरा पड़ा है मिया माडल का दर्शयान और सोफिया वैर्गरा को अपना रोल मोडल मानते हैं मिया ने अपने हाथों पर लेबनान के नेशनल गान की श्वाती लाइन्स का और लेबनानी फोर्स कोस का एक टैटू बनवा रखा है लेबनान के लोगों ने इसी भी कड़ी निल्दा की थी जनवरी 2015 में टाइम साइस नाम के संगीपकार ने मिया खलीपा को सपोर्ट करने के लिए गाना भी बनाया था तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करकर जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार झाल